मैं डॉक्ट्र प्रवीन गुपता डिरेक्टर नेरोलोजी फोटेस हॉस्पिल गुडगाउं आपको ब्रेन ट्यूमर के बारे में कुछ जानकारी देना चाहता हूं ब्रेन ट्यूमर एक बहुत ही खतरनाक और भ्यानक बिमारी है और जब एडवांस स्टेज में यह डाइगन आजप करें तो से प्रेंटिमर का पहला सिंटम है बढ़ता हुआ है यह रदर चलीनीज जगां पर होता है और लगातार बना अरे वह पिट में भी आ सकता है और कभी-कभी माईग्रेन जैसा भी लग सकता यह और ब्रेंट यूमर का सरदर्द अधि fail झाता है और सुभा early morning बहुत ज्यादा होता है क्योंकि brain का pressure रात में बढ़ता है और सुबह अपनी peak पर होता है और दिन में ये सरदर्ध ज्यादा बेटर होता है अन्य सरदर्ध जली काम करते हुए दिन में तनाव के वक्त जादा बढ़ते हैं को सोते उधना तंग नहीं करते तो यह की स superpower की का सवस्ता सब्सक्राइब अगर किसी आदमी को अच्छानक से दोड़ार हने लगे और सरदर्थ के साथ या दोड़ार शारीर के एक हिस्से को एक करते हैं चालुह मालो एक हाथ से पेर चालु हो रहा है तो ब्रेन में सूजन या ब्रेन ट्यूमर का एक सिम्टम हो सकता है ब्रेन ट्यूमर का तीसरा सिम्टम होता है आँख की दिखता है दो दिखाई देना या दीरे दीरे आँख की नजर कम होना ये भी ब्रेन ट्यूमर का सिम्टम हो सकता है क्योंकि ब्रेन का ट्यूमर ब्रेन में प भाग में कमजोरी आना जैसे कि हाथ काम करना बंद कर दे पैड चलना बंद हो जाए पिशाप पे कंट्रोल बंद हो जाए अवास तुपलाने लगे इसका मतलब कोई चीज ब्रेन को अफेक्ट करें और ब्रेन ट्यूमर का पांचवा सिम्टम हो सकता है सर में भारीपन या चक जाने और अगर यह साथ में हों तो अपने निरॉल्जिस्ट या डॉक्टर से संपर्क करें जो एप्रोप्रियेट ज्यांच करके आपको बता पाएगा कि आपको ब्रेन ट्यूमर हो सकता है कि नहीं धन्यवाद